फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा अग्निपथ भर्ती योजना के बारे में। ये आज ही की डेट में लॉन्च हुई है अग्निपथ भर्ती योजना, यानी जिन भी नौजवानों का सपना है सेना में जाने का, या आपको पता है चार साल के लिए इसमें सेना में भर्ती हो सकते हैं। अब इससे जुड़े जितने भी आपके सवाल हैं, इस वीडियो को देखने के बाद पाँच से सात मिनट का ये वीडियो होने वाला, आपका कोई भी सवाल नहीं रहने वाला, ये मेरी गारंटी है। इसमें मैं आपको education qualification क्या होने वाली है, एज क्राइटेरिया क्या होने वाला है, चार साल के बाद कंटिन्यू किया जाएगा या नहीं किया जाएगा, किसको किया जाएगा वो मैं आपको बताने वाला हूँ। सैलरी पैकेज आपको क्या मिलने वाला है, अगर कोई डिजेबल होता है तो क्या होगा, तो ये सारे के सारे सवालों का जवाब मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। वीडियो देखने के बाद अगर आपको वीडियो पसंद आई, जानकारी अच्छी लगे तो इसको लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और हो सके तो इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स मित्रगण को शेयर कर दीजिएगा, जिससे इसकी जानकारी उनको भी मिल सके। तो फ्रेंड्स, जो अग्निपथ हमारी भर्ती योजना है, ये जो गवर्नमेंट ने जारी की है, तो सबसे पहले तो ये चार साल के लिए भर्ती होने वाली है। कितने साल के लिए? चार वर्ष के लिए, ठीक है। और जो भी सैनिकों को, जो भी वीरों को, जो भी जवानों को इस सेना में भर्ती किया जाएगा, यानी इस भर्ती के थ्रू, उनको कहा जाएगा अग्निवीर। क्या कहा जाएगा? अग्निवीर कहा जाएगा। चार साल के लिए इसमें जो है आपको सेवा देनी है। चार साल बाद जो है 25% को कंटिन्यू किया जाएगा आगे, 75% को रिटायर कर दिया जाएगा। ध्यान रखना है, 25% यानी 25% को कंटिन्यू किया जाएगा जिनकी परफॉर्मेंस अच्छी होगी, परफॉर्मेंस के हिसाब से, बाकी 75% को रिटायर कर दिया जाएगा। सैलरी के बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा। उसके बाद देखिए education qualification, तो जो दसवीं और बारहवीं पास है वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं, दसवीं और बारहवीं पास। बात करें एज क्राइटेरिया की, तो यहाँ पर एज क्राइटेरिया सत्रह वर्ष से इक्कीस वर्ष होने वाला है, यानी सत्रह से इक्कीस वर्ष एज क्राइटेरिया इसमें होने वाला है। तो education qualification मैंने आपको बता दी, दसवीं और बारहवीं, एज क्राइटेरिया सत्रह से इक्कीस वर्ष। अब इसकी बात कर लेते हैं। देखिए इसमें फिजिकल और मेडिकल दोनों होंगे, और फिजिकल और मेडिकल उसी स्टैंडर्ड के होंगे जो अभी करंट टाइम में भर्ती में, यानी सेना भर्ती में अप्लाई होते हैं। जिस तरह से फिजिकल लिया जाता है इसका फिजिकल भी वैसा ही होगा, जिस तरह से मेडिकल लिया जाता है इसका मेडिकल भी वैसा ही होगा, ध्यान रखना है। अगर हाँ बात करें हम इसकी ट्रेनिंग की, तो जो ट्रेनिंग टाइम पीरियड होगा वो दो से छः महीने होगा। दो से छः महीने में आपकी ट्रेनिंग करा दी जाएगी, उसके बाद आपको ज्वाइन कर दिया जाएगा। अब बात करते हैं इसके सैलरी पैकेज के बारे में, तो सैलरी आपको सालाना इसमें 4.76 लाख दी जाएगी, सालाना 4.76 लाख। अगर मैं बात करूं इसके सैलरी की, जो चौथा वर्ष आपका आएगा, चौथे वर्ष में जो सैलरी होगी, तो चौथे वर्ष में यहाँ पर आपको याद रखना है जो सैलरी दी जाएगी वो दी जाएगी 6.92 लाख, यानी 4.76 लाख आपकी शुरुआत होगी, एंड में चौथे वर्ष में आपकी सैलरी हो जाएगी 6.92 लाख।
और रिटायर के बाद जो चार साल बाद रिटायर हो जाएंगे उनको चार साल बाद जो सैलरी दी जाएगी, यानी ये सैलरी तो आपकी होगी सालाना वाली, इसके अलावा जो आपको पैसे दिए जाएंगे रिटायर होने पर चार साल बाद वो दिए जाएंगे ग्यारह पॉइंट सेवन लाख, यानी ग्यारह लाख सत्तर हजार रुपये, और वो पैसे होंगे टैक्स फ्री, उन पर कोई टैक्स नहीं होगा। अब बात करते हैं अगर कोई दुर्घटना का शिकार हो जाता है तो उसको इंश्योरेंस जैसे बाकी सैनिकों को दिया जाता है वैसे ही दिया जाएगा। और अगर कोई डिसेबल हो जाता है, यानी हाथ पैर वगैरह किसी का कोई डिसेबल हो जाता है तो उसको चौवालीस लाख रुपए दिए जाएंगे, प्लस जो आगे की उसकी सैलरी यानी जो उसकी आ, सेवा बची होगी, जो नौकरी बची होगी, उसका जो जितनी भी सैलरी होगी वो सैलरी दी जाएगी, यानी चवालीस लाख रुपए प्लस जो उसकी आगे की नौकरी बची होगी उसकी सैलरी उसको घर बैठे दी जाएगी। तो फ्रेंड्स यही कुछ जानकारी थी जो आ, इस आ, जो अग्निपथ भर्ती योजना है इसके बारे में थी। और इससे के अलावा भी आपके मन में कोई सवाल हो इस भर्ती से जुड़ा हुआ जो मैंने इस वीडियो में छोड़ दिया हो तो आप कमेंट कर दीजिएगा। इस वीडियो को एक बार फिर से देख लीजिएगा, कोई भी डाउट बचा हो तो आप कमेंट कर दीजिएगा। इससे जुड़ा और भी कोई सवाल हो आपको, कोई भी सवाल, तो मैं आपको उसका वीडियो बना दूंगा, कमेंट में देने को होगा, मैं कमेंट में आपका रिप्लाई कर दूंगा। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसको शेयर कर दीजिए। बाकी thank you for watching, support करते रहिए, बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।